नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुधीर कुमार, Maa Dairy Farms, Barabanki, Uttar Pradesh से। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे कुछ हाई मिल्किंग गायों के बारे में अपने फार्म की। और अब जहाँ ठंड खत्म हो गई है, गायों का नहलाना धुलाना शुरू हो गया है, गायें साफ़ सुथरी दिखने लगी हैं, तो मेरा मन हुआ आज हमने इनका video बनाया है उस ब्लॉक का, जिसमें ज़्यादातर गाय फोर्टी प्लस के आसपास है। फोर्टी प्लस, फोर्टी फाइव प्लस तो इस बार नहीं है दोस्तों, क्योंकि थोड़ा व्यस्तता के कारण लग रहा है <laughs> मेरे ध्यान में कमी हुई। तो फोर्टी सिक्स वीक्स तक, फोर्टी फाइव, फोर्टी सिक्स नहीं है, फोर्टी फाइव तक तो गाय है, फोर्टी फाइव प्लस कोई गाय नहीं मिली हमें अभी तक इधर। और लेकिन ये है कि रूटीन में अपने ब्लॉक में खड़ी हैं गाय, जैसा दूध दे रही हैं वो दे रही हैं। ज़्यादातर इसमें फोर्टी प्लस है और फर्स्ट लैक्टेशन की ज़्यादातर थर्टी प्लस है, और एक दो गाय बछिया जो है वो थर्टी फाइव प्लस भी हैं इसमें से। तो उनका हम लोग देखते हैं, इनका रख रखाव देखते हैं, इनका फीडिंग वगैरह भी देखते हैं, इनका सीमेन के मेन खास करके इनका सीमेन वगैरह का जिक्र कर लेते हैं। और video के अंत में दोस्तों हमने जो गाड़ी बिहार भेजी थी, गोपालगंज, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, तीन जगहों के लिए एक साथ के ट्रक गई थी पच्चीस टन वाली, उसका जिक्र कर लेंगे। और तो ये दोस्तों देखें, इस ये बछिया है, ये forty litres, forty, forty one litre है। और इस बछिया की खासियत ये है, इसकी अडर क्वालिटी वगैरह देखें काफ़ी अच्छी है। इसकी उम्र तो थर्ड लैक्टेशन के बराबर है, लेकिन इसने थोड़ा कंसेप्शन में दोबारा देर की थी, तो ये सेकंड जन लैक्टेशन में बच्चा दिया है इसने। इस बछिया की खासियत ये है दोस्तों कि ये फर्स्ट जनरेशन बछिया थी, मतलब नॉर्मल गाय से पैदा हुई बछिया। ये एक सौ अस्सी नंबर बछिया है हमारी दोस्तों। ये एक सौ अस्सी नंबर बत्तीस लीटर दूध दे रही है, लगभग बत्तीस तैंतीस लीटर दूध दे रही है। और है तो ये एच एफ एक सौ सोलह की ही, लेकिन ये सेकेंड जनरेशन है। इसकी माँ बैफ मिसोरी की बछिया थी, मिसोरी बहुत अच्छा बुल था, उसकी बछिया थी इसकी माँ। इसका टैग नंबर नहीं दिख पाया दोस्तों, इसका मैं जिक्र कर, नहीं कर पा रहा हूँ। लेकिन इसमें इस ब्लॉक में ज़्यादातर बछिया तीस लीटर के ऊपर हैं। ये जो बड़ी गाय है ये फोर्टी फाइव लीटर मिल्क दे रही थी थर्ड लैक्टेशन में। सारी गायें बाहर निकल जाएंगी दोस्तों, इनको निकलवा रहा हूँ बाहर, उसके बाद इनका जिक्र करते हैं। ये दोनों पीछे जा रही हैं, दोनों फर्स्ट लैक्टेशन की बच्चियाँ हैं। तो वही वही जिक्र मैं करना चाहता हूँ दोस्तों। देखें, अगर सिस्टमेटिक लेवल पे प्रयास किया जाए, सीमेन, केवल सीमेन नहीं दोस्तों, सीमेन, फीडिंग, मैनेजमेंट, तीनों तीनों फ्रंट पे बराबर प्रयास किए जाए तो चार पाँच साल की मेहनत, पाँच छः साल की मेहनत जो है ऐसे पशुओं में कन्वर्ट हो जाती है। और जिसमें बिल्कुल आराम से कह सकते हैं आप कि अगर थर्ड लैक्टेशन में होंगे तो कोई पशु फोर्टी लीटर के नीचे जनरली होगा नहीं आपका। और बछिया, कुछ एक ही बछिया ऐसी रहती हैं जो तीस के नीचे रह जाएं, ज़्यादातर बछिया इसमें थर्टी प्लस हो जाती हैं दोस्तों फर्स्ट लैक्टेशन में ही। अब हम लोग आशा कर रहे हैं कि आने वाले सालों में बछिया फोर्टी प्लस हों। अभी थर्टी फाइव प्लस तक तो जा रही है, फोर्टी प्लस बछिया अभी कोई नहीं मिल पाई है हमें। अब नेक्स्ट जनरेशन की बच्चियाँ आ रही हैं, वो जरूर उनमें ज़रूर जाएंगी वो।
जब तो बुलावा तो आवाज।
ये एक सौ पैंसठ नंबर बच्चे है, इसके ये वर्ल्ड वाइड साइड डेफी की बच्ची है। इसकी अडर क्वालिटी देखें, इसके अडर पे ज़बरदस्त वेन्स है और ये थर्ड लैक्टेशन तक पहुंचते बहुत ही खूबसूरत गायों में कन्वर्ट हो जाएंगी ये बच्ची। ये सेकंड जनरेशन बच्ची है। इसकी माँ भी एक डेनमार्क की सीमेन की थी, वन नाइन्टी थ्री था डेनमार्क का कोई सीमेन, उसकी थी इसकी माँ दोस्तों। काफ़ी ढंग के पशु हैं ये। मौसम भी इनके अनुकूल है, अभी ज़्यादा गर्मी अभी नहीं शुरू हुई, ठंड ढीली पड़ गई है, तो अब इनका भी इनके लिए ठीक मौसम है। रात भी ठंडी हो रही है और दिन भी बहुत ज़्यादा गर्म अभी नहीं है। देखें सारे एक लाइन से खड़े हैं पशु ये, सभी की अडर क्वालिटी देखें, बिल्कुल सबके ज़्यादातर के थन घुटनों के ऊपर हैं और <clears throat> अडर की विड्थ भी काफ़ी अच्छी है, अटैचमेंट भी ऊपर देखें काफ़ी अच्छा है। ये ये गाय जो है ये 45 लीटर के आसपास है, 44 45 कर रही है दोस्तों। ये हीफर है, इसमें एक हीफर थी जो केवल वन ट्वेंटी एट लीटर मिल्क कर रही थी, बाकी सारी हीफर बत्तीस पैंतीस इस तरह की हैं दोस्तों। ये ये भी फोर्टी प्लस है, ये सेकंड लैक्टेशन है।
बस आराम से चलने दो। नंबर बोला सर आगे वाली।
ये one sixty five number heifer, thirty four litre milk, इसका नंबर मिस कर गया दोस्तों।
एक सौ चौंसठ पूरा नंबर बोला।
इसी तरह से है, मान थर्टी प्लस ही मान के चलें, इंडिविजुअल कोई थर्टी फोर है, कोई थर्टी फाइव है, कोई थर्टी टू है, एक केवल इसमें ट्वेंटी एट थे, हमने देखा था रिकॉर्ड इनका जब सारी बच्चियों का।
एक सौ अस्सी नंबर, एक सौ पचास, एक सौ सतहत्तर।
एक दोस्तों जिक्र करना चाह रहा था, एक मित्र आज कोई जिक्र कर रहे थे, नाम उनका मैं मिस कर रहा हूँ उनका शायद, <clears throat> तो वो ट्रेनिंग की बात कर रहे थे दोस्तों कि फार्म पे ट्रेनिंग, लॉकिंस करके आ, उनका वो है, आ, नाम उनका लिखा हुआ था। उन्होंने कहा था कि बहुत से हमारे मित्र चाहते हैं कि आप ट्रेनिंग करवाएं फार्म पे। देखें दोस्तों क्या होता है ना कि ट्रेनिंग देने के लिए हमारे पास एक साथ ढेर सारा समय होना चाहिए। जब आपको मैं बुला लूँ तो मेरे पास इकट्ठे समय होना चाहिए जो मैं आपके को इकट्ठे ट्रेनिंग दे सकूँ। और एक इतनी व्यवस्था है दोस्तों कि बहुत मुश्किल है। ये उसी सफ़ेद गाय की बच्ची है दोस्तों, ये वहाँ भी नहीं भेजी गई है। शुरू में बच्चे यहाँ रखे जाते हैं, जब एक महीने के भीतर रहते हैं या पंद्रह बीस दिन तक यहाँ रखे जाते हैं। एक महीने करीब पहुँच रही है, जाएगी दोस्तों वहाँ पे। तो वही मैं दोस्तों ट्रेनिंग की बात कर रहा था कि ट्रेनिंग संभव इसलिए नहीं है कि मेरे पास इकट्ठे इतना समय मिलना बहुत मुश्किल है। मैं आप लोगों से चैनल पे बात कर लेता हूँ, बहुत से मित्रों का फ़ोन करते हैं, मैं उनका जवाब दे लेता हूँ। आपको भी आ, कोई समस्या हो आप फ़ोन कर सकते हैं, कोई बात नहीं है।
और लेकिन इकट्ठे बुला के सबको ट्रेनिंग देना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा, वो संभव नहीं है। उसके लिए उतना समय इकट्ठे होना चाहिए। किसी तरह से मैं सारे काम निपटाने की कोशिश करता हूँ। आजकल फीड भी बहुत जगह जाने लगा है, यहाँ से बिहार तक जा रहा है फीड, उसका भी सब मैनेजमेंट करना है। रोज़ ट्रकें आती हैं, रोज़ ट्रकें जाती हैं, सबकी बिलिंग होनी है, सबका पेमेंट होना है, बहुत चीज़ें ध्यान करनी होती है दोस्तों। डेढ़ सौ गायों का डेयरी फार्म है, पोल्ट्री फार्म भी है, जिसको मैं धीरे धीरे समेटना चाह रहा हूँ। थोड़ा उधर बंद करूँगा तो थोड़ा समय बढ़ेगा मेरे पास डेयरी के लिए। तो अभी तो ट्रेनिंग मुश्किल है, देखता हूँ दोस्तों आगे वाले आने वाले समय में क्या कर पाते हैं। ये दोनों गाय एक साथ घुसने की कोशिश कर रही हैं, गलत।
गिर गया।
तो फिर आगे दोस्तों इसमें बात करता हूँ मैं, जो आज आपसे जिक्र कर रहा था बिहार जाने वाली ट्रक का। एक ट्रक बिहार जाने वाली थी और और एक ट्रक मक्का लेके आ गई थी। ये शायद, हाँ शायद क्या ये मक्का लेके उतर आई हुई ट्रक है। इन लोग बिहार जाने वाली ट्रक लोड कर चुके हैं और वो ट्रक शायद वहाँ पर तिरपाल वगैरह बांध लिया था उसने इसके बाद, और वो वापस निकलेगा, वो आ गया लेके।
इतना कहाँ घुमा पाएगा वो? नहीं कितना भी करेगा पीछे फंसेगा।
गुजरात का नंबर था उसका। वो बिहार पहले गोपालगंज अस्तित्व जी के पास, फिर वहाँ से मुजफ्फरपुर संजीव जी के पास, फिर दरभंगा में सुरेश जी के पास। और यहाँ जिक्र करने की बात है दोस्तों, दरभंगा में जब गाड़ी पहुँची थी थर्ड पॉइंट पे, तो वहाँ पे एक मित्र है अपने सतीश जी, जो पूर्णिया 260 किलोमीटर दरभंगा से, वो बेचारे रात भर चल के, शाम से चल के और भोर में पहुँचे हुए थे ट्रक के समय, क्योंकि ट्रक चौथे पॉइंट पे नहीं जाने को तैयार होता उतना दूर, तो बेचारे आके अपना पूर्णिया से फीड ले गए थे। तो मैं अप्रिसिएट करता हूँ ऐसे मित्रों के प्रयास को जो इतना, एक तो फार्म के फीड पे इतना विश्वास करते हैं और विश्वास करने के करने के साथ साथ इतना प्रयास करने को तैयार होते हैं अपने आ, कुछ आगे का समय सोच के। तो मैं आशा करता हूँ कि उनको फीड से फ़ायदा मिलेगा और आने वाले समय में उनके पास इतना वॉल्यूम होगा कि उनको इतना प्रयास ना करना पड़ेगा। अगल बगल के मित्र उनके साथ जुड़ेंगे और वो सीधे ट्रक उनके पास जा पाएगी। एंड में दोस्तों देखें, ये खेत हम लोग मक्खन घास आगे कट रही है और इधर पीछे कटते जा रही है, तो हम लोग फटाफट उसको जोतते जा रहे हैं क्योंकि समय बहुत कम है। हम लोग अगली फसल लगाना शुरू करना है। कुछ खेत बोए जाएंगे न्यूट्री फीड और जैसे एडवांटा का न्यूट्री फीड या इससे मेगा स्वीट वगैरह बोआने का प्लान बनाएंगे हम लोग अभी। तो फिर देखते हैं दोस्तों, शुरू हो गई है बुआई, मैं आगे आपको अपडेट करता रहूँगा। तो तब तक के लिए फिर जुड़े रहते हैं दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले video में। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू.